है लो इटिवरीवन कैसे आप सब स्वागत आप सब का अपके अपने चैनल इस्टडी बड़ी में तो इस वीडियो में आपको 3x3 मैट्रिक्स का इनिवर्स निकालना सिखाऊंगा लेशन 30 सेकंड हैं अफले सेकंड में किसीविकराती मैं फ्रिक क्रते करेंश घ्रिकराने क में इनिवर्स निकालते हैं नों जीरू होता है, तो पहले हमने का डितर्मिंटश निकालना है पर इसका डितर्मियिंट की वेलू आई था tej तो मतलब इसका इन वर्स के रेगा यह था देखे qr crlc셨 मेथड लगा रहे हैं तो पहले results उत्रेंड एक इस पर है तो c for center और फार राईट एल फार लेठt सीफार संका है गया है फिर इसके नीचे वाले रूपा जाना है इसका इतना थ्री है तुमने थ्री लिख दिया हुए फिर इसका right कितना है four, इसका left कितना है one, फिर से center पर three, फिर सब उपर वाले row पर चले जाना है, इसका उपर अलरो यह हो गया, अब दिकें, जो सबसे उपर अलरो इसका center 3 है, तुमने 3 लिख देना है, फिर उसके बाद क्या लिखना है, right three, left one, center three, again क्या करना है, आपको जो पहला वाला कॉलम है जो पहला वाला कॉलम फिर्स का लिए है उसको फिरसे एक Vार रिपीट कर देना है तो मनें रिपीट कर दिया 4 3,1,4 था को गचा ले वाटकर पने का है मैट्रिक्स कैसे रहे हैं हम ने क्या है को हमने क्या एक CENTRE के पिर उसके बाद according to method right element को लिखा right element इसका 3 था 3 लिख दिया left element 1 था हमने 1 लिख दिया फिर उसके बाद हमने क्या क्या उसके सेंडर तो प्र तो नीचे वाला हो पा जाना है तुअमने नीचे वाला रोप लिख दिया फिर उसका राइट इलेमंट फोर तो लिख दिया फिर यसका लेब्ट वहन था तो खुश्क लिए प्र फिर या ही प्रोसिजर नम परस्ट वाले रो में किया तो फिर्स वाले रो में किया सेंटर 3 राइट 3 लेप्ट वन और सेंटर फिर से 3 अब फिर हमने इस पहले वाले कॉलम को एक बढ़ और रिपीट कर दिया तो तो हुमारे 4 x 4 का मैंटरिक्स बन गया आओं जो हमारे matrix आई है यह होती है adjoint of a adv 화가ik dágy क्योंकि पता है कि inverse is equal using concentrade upon determinant of a तो पहले मुद्धे joint निकलना थिवाइट कर दिने हैं तो यह दिख्शा add joint आप दिर्णे कितने आसानी से निकल जाएगा अ यह TRADS 3D system verlink मैं trisk बहुत नहीं हैं सिंप्ली одним को एक sort trick है तो इसको matrix मत समझेगा बता जल्द हमने solve गर दिया आप कहेंगे कि 4 x 4 matrix इतना ली कैसे जा किया ठीक है बस एक trick है हमें क्या करना है इसका multiply इसमें कर देना है इसका multiply cross multiplication करके चार चार element को लिख देना है उसका cross multiplication करके जो answer है उसको लिख देना है तो कि पहले हम इन चार element को लिए तो इसका multiply में किया तो कितना है 4 x 4 जा 16 और 3 x 3 जा 9 16 मानस 9 7 आजाएगा अगर हम नीचे वाले element को लेंगे तो इसके नीचे लिखेंगे अगर हम राइट इसके राइट में जाएगे तो राइट में लिखेंगे ठीक है अगर नीचे वाले 4 3 minus 4 आ जाएगा minus का वह आना जाएगा यहां से अब देखिए अब तो कोई element बचा नहीं तो हमारा क्या अब हम में shift करना पड़ेगा इसके right में तो आयते हैं right में right के 4 element को लिया हमने तो अब देखिए कितना होगा 3 3 9 4 3 12 तो 9 minus 12 minus का 3 आ जाएगा फिर अगें इसके नीचे के 4 element को लेना है 4 1 जा 4 3 3 जा 3 तो कितना जाएगा 4 minus 3 1 आ गया फिर अब इसके नीचे के 4 element को लेना है तो हमने इन 4 element को लिया अब इसका multiply करेंगा 3 3 3 3 3 तो 3-3, 0 अब फिर से कोई limit ने बचाता है हमें shift हो जाना है फिर से right में तुमने right में shift हो गए अब दीखें 3-3 या 9 3-3 या 9, 3-4 या 12 तो 9-12 मैनस का 3 आ गया 3 बंजा 3, 3 बंजा 3 3-3, 0 4 बंजा 4, 3 बंजा 3 तो 4-3, 1 आ गया है तो दिखें कितने असाने से हमारे adjoint निकल गया adjoint of a अब भी इसका determinant निकाला ता है इस matrix का determinant जो मैं given matrix था माई original matrix है इस matrix का अब भी determinant निकाला तो इसका determinant कितना है वो 1 आया हुआ है तो इसम्प्लिय में क्या करना है इसमें 1 से divide कर देंगे से डिवाइड करें तो तुम्हारा a-nverse आ जाएगा है क्यों कि हमें पता है a-nverse is equal to एड़्जवाइंट अफ़े अपान डिटर्मेन अफ़े इसका डिटर्मेंट वहना है फिले डिटर्मेंट इसका कितना है वहना है तो इसमें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है है डिवाइड करेंगे तो कोई इस मेटरिक सो फरक नहीं पड़ेगा तुमारे क्या हाज गा इस का इन्वर्स कितना हो जाएगा इस मैटरिक सब्सक्राइब भी जाएगा सेवेन माइनस त्री माइनस द्री माइनस वन-1 1-0-1 तुमारा फाइनल एंसर हो गया पहले बता दे कि जो CRLC मेथड है यह कहीं आपको बुक में नहीं मिलेगा यह बस एक जनेरेट किया गया है कि मैट्रिक्स को एजली कैसे निकाले तो कोई यह मेथड नहीं है बस आप आप लोगों की इजी के लिए बना दिया गया क्या है याद करने के लिए इसका नाम दे दिया किसी बिडियो मिलता रहे तो आप बेल आइकन सब्सक्राइब करें चैनल और साथे साथ बया ऑइकन को प्रेस अनले मैं भी न्या वीडियो अप्लोट करूँ आप तक नाट फेसर पहले मिलें तो थैंक यू शुर्ण फा वाचिंग